हेलो गाइस, आप सभी को PRITI का प्यार भरा नमस्कार। आज हम स्टोरेज बेग बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से। तो उसके लिए मैंने दो सेम मेज़रमेंट के फैब्रिक ले लिए हैं, 11 बाय 11 इंच के। और अभी पहले इसमें हम हैंडल लगाएंगे। इसमें हम एक ही नाप का ये मेज़रमेंट लेंगे। अग-, अब अगर आप हैंडल लगाना नहीं चाहते तो ये मेज़रमेंट लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अभी कोई भी एक साइड से आप ऊपर से नीचे की तरफ जाते हुए 3 इंच पे मार्क कीजिए और जो 3 इंच पे मार्क किया है ना हमने, वहाँ से साइड की तरफ जाते हुए 1.5 इंच पे मार्क कर लीजिए। तो इस तरह से मार्क कर लिया। अभी दूसरे पीस को इसके ऊपर रख के मैंने हाथों से प्रेस करके इसमें भी लाइट लाइट हमारा मार्क छप गया, तो उसमें भी मैंने निशान कर लिया। और अभी ये बेल्ट ले लिए हैं उसमें लगाने के लिए हैंडल, उसे जो हमने मार्क किया है ना वहाँ पे रखेंगे 3 इंच पे और 1.5 इंच पर हम इसे सिलाई करके जोड़ेंगे इस तरह से। ये देखिए, तो ये दोनों हैंडल हमारे जुड़ चुके हैं। अभी दूसरा फैब्रिक हमने ले लिया है, उसे क्विट करके मैंने ले लिया है और जो दो पीस थे उसे भी मैंने क्विट करके ले लिया था। और मेज़रमेंट लिया है इसका 21 इंच बाय 42.5 इंच। इस तरह से ये 21 है और इसकी लंबाई है ना वो है 42.5 इंच। तो इस तरह से इसका मेज़रमेंट है। और अभी हम जो दो पीस लिए थे ना उसमें जो आपने हैंडल लगाया है ना, तो हैंडल वाला हिस्सा है ना आपको इस तरह से रखना है, ऊपर की साइड आए इस तरह से। ये देखिए हैंडल मेरा इस तरह से आएगा। ये देखिए आपको फिर से करके दिखाती हूँ। ये हैंडल है और इसे ऊपर की साइड आए इस तरह से रखना है। इस तरह से रखा और यहाँ से लेके यहाँ तक हमें सिलाई करना है और यहाँ नीचे की साइड हमें आधा इंच जितना स्टिच करते टाइम छोड़ देना है। दूसरा पीस भी सेम इसी तरह से ऊपर से नीचे की तरफ जाते हुए सिलाई करना है और जो 11 इंच का पीस है ना उसमें हमें आधा इंच नीचे की साइड छोड़ देना है इस तरह से। ये देखिए मैंने दोनों पीस में छोड़ दिया, तो ये पीस हमारा इस तरह से अटैच हो गया। अभी जिप ले लेनी है, जिप लेनी है हमें 41 इंच की। ये देखिए 41 इंच की जिप है और इसे हम उल्टा करके यहाँ से स्टिच करते हुए दूसरी तरफ ये जिप को अटैच कर लेंगे यहाँ तक। इसमें थोड़ी 1 इंच जितनी मेरी जिप एक्स्ट्रा थी, आप चाहे तो 40 की लेंगे तो भी हो जाएगा। तो ये देखिए एक्स्ट्रा थी वो मैंने कट कर लिए। अभी पीस को उल्टा करके जिप की किनारे के ऊपर हम मशीन चलाते हुए इसके ऊपर कर लेंगे टॉप स्टिच। टॉप स्टिच हो जाने के बाद हम इसमें कर लेंगे रनर ऐड। तो हम दोनों साइड से एक एक रनर ऐड करेंगे, एक ये साइड से और दूसरा इस साइड से। तो इस तरह से हमारे दो रनर ऐड हो गए। अभी हमें सिलाई करना स्टार्ट करना है। तो हम जिधर से सिलाई करके आधा इंच छोड़ा था ना, वहीं से साइड की तरफ़ जाते हुए हमें स्टिच कर लेना है। वही पीस को जो 11 बाय 11 इंच का है ना, और वही मेथड से आधा इंच नीचे की साइड से हमें छोड़ देना है और स्टिच करना है। अभी यहाँ से लेके यहाँ तक हमें स्टिच करके आधा इंच छोड़ के दोनों पीस को इस तरह से जोड़ लेंगे। तो ये देखिए, ये जोड़ के हो गया और ऊपर का जो देखिए पैटर्न पीस की कुछ इस तरह से दिखेगी, इस तरह से ही आप रखिएगा। अभी वापस दूसरा पीस उधर से उठा के इधर तक हम स्टिच करेंगे। इस तरह से बारी बारी हम ये साइड पकड़ते जाएँगे और स्टिच करते जाएँगे। तो ये देखिए, तीन साइड तो हमारी स्टिच करके रेडी हो गई। इसी तरह से दूसरी साइड भी मैंने स्टिच करके ये 11 बाय 11 का पीस इसमें जोड़ लिया है और अभी ऊपर की साइड बची है। तो ये देखिए, जिप पे भी मैंने थोड़ा स्टिच करना छोड़ दिया था। तो यहाँ से जिप से और ऊपर का जो पार्ट है वहाँ पे हम स्टिच करके ये पार्ट को भी को हम जिप के साथ जोड़ देंगे और इसे भी पैक कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हमें स्टिच करना है और ये मैंने स्टिच करके रेडी कर लिया। अभी हमें टू इंच की स्ट्रिप ले लेनी है लंबी और इसे साइड में डबल फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे और जो सिलाई किया हुआ हिस्सा है ना उसके ऊपर इस तरह से रखेंगे। तो यहाँ से हमें सिलाई करना स्टार्ट करना है और पूरे राउंड में घुमाते हुए यहाँ तक हम सिलाई करके इसे फिनिश करेंगे। तो ये देखिए, सब जगह पे मैंने कवर सिलाई कर ली और अभी जिप को ओपन करेंगे और जो ऊपर का जिप का पार्ट है ये वाला, उधर हम टॉप स्टिच करेंगे। तो जो हमने कवर सिलाई की है ना उसके ऊपर हमें इस तरह से टॉप स्टिच करके अंदर की साइड रेडी करना है। टॉप स्टिच करेंगे तभी जो कवर किया हुआ हिस्सा है उसे अंदर की तरफ़ कर लीजिएगा और टॉप स्टिच करेगा। जिप को बाहर की साइड थोड़ा थोड़ा खींच के टॉप स्टिच करना है। तो इस तरह से मैंने इसके ऊपर टॉप स्टिच भी कर ली, क्योंकि हमारी जिप जब हम खोलेंगे और बंद करेंगे तभी अटकेगी नहीं, नहीं तो वो पार्ट हमारा अटकेगा। अभी ये देखिए, हमारा स्टोरेज बैग बन के हो चुका है रेडी है। ये देखिए, ये साइड में हमारे दो हैंडल हैं और बीच वाला जो 21 इंच का मेज़रमेंट लिया था वो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से ये 21 इंच है वो छोटा बड़ा करके आप अपने हिसाब से ये स्टोरेज बैग बना सकते हो। और बाकी हमने जो 11 बाय 11 इंच का लिया ना, वैसे ही आपको टेन बाय टेन या नाइन बाय नाइन ऐसे ही पीस लेना है। और जो मैंने मेज़रमेंट लिया था, जो हमारा नाइन बाय नाइन लिया तो उसका टोटल मेज़रमेंट जो होता है चारों साइड का, उससे दो इंच हमें कम मेज़रमेंट लिया है। जैसे मैंने इलेवन बाय इलेवन इंच का पीस लिया था तो चारों कॉर्नर का मेज़रमेंट फोर्टी फोर इंच होता है तो मैंने फोर्टी टू पॉइंट फाइव इंच ही लिया था। तो आपको इसे दो इंच कम करके लेना है। और आपको ये बैग का फाइनल मेज़रमेंट भी बता दिया है मैंने स्क्रीन पे, तो इस तरह से इसका फाइनल मेज़रमेंट है। आशा रखती हूँ कि आज का ये स्टोरेज बैग आपको पसंद आया है। पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.